हेलो क्लास सिक्स, कैसे हैं आप सब। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास सिक्स विज्ञान का चैप्टर नंबर नाइन और चैप्टर का नेम आप देखो, सजीव एवं उनका परिवेश। ठीक है, तो इस वीडियो में हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करेंगे। और देखो, अगर आपने चैप्टर पढ़ लिया है तो आपको काफ़ी अच्छी तरह से क्वेश्चन आंसर समझ में आएंगे, लेकिन अगर आपने नहीं भी पढ़ा है तो यहाँ पर दिक्कत की कोई बात नहीं है, मैं आपको सारे क्वेश्चन आंसर जो है उनको अच्छे से यहाँ पर समझाऊंगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आप अपनी कॉपी और पेन उठाओ और चलो मेरे साथ क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करने। तो आप देखो, इस चैप्टर के अंदर सबसे पहला प्रश्न आपके पास अभ्यास में आता है, प्रश्न एक देखो, आवास किसे कहते हैं। ठीक है, आवास, अब आवास देखो नॉर्मल चीज़ होती है जहां पर लोग रहते हैं। अब यहाँ पर हम लोग से क्यों कह रहे हैं, कोई भी चीज़, कोई भी सजीव चीज़ है जहाँ पर वो रहती है वहाँ पर उसका आवास होता है। ठीक है, तो देखते हैं हम यहाँ पर इसको डेफिनेशन में देखते हैं। तो देखो, किसी सजीव का वह परिवेश जिसमें वह रहकर अपने जीवन की सभी जैविक क्रियाएं पूर्ण करता है उसका आवास कहलाता है। ठीक है, अब आप जहाँ पर रहते होंगे, आपका ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, आप जहाँ पर रहते हो आपका घर होगा, आपकी कॉलोनी होगी, आपका बाजार होगा, आप मैक्सिमम टाइम वहीं व्यतीत करते हो। ठीक है, अपने घर से लेके, अपने प्लेग्राउंड से लेके, अपने मोहल्ले से लेके अपने बाजार तक रोज आप इधर ही रहते हो। ठीक है, तो ये आपका क्या है, एक तरह से आवास है। ठीक है, फिर देखो अगला है हमारे पास प्रश्न दो है, कैक्टस मरुस्थल में जीवन यापन के लिए किस प्रकार अनुकूलित है। अब देखो कैक्टस जो है, क्योंकि मरुस्थल में कोई भी पेड़ पौधे नहीं उगते, वहां पर एक कैक्टस उगता है। ठीक है, तो देखो वो किस तरह से वहां पर जीवित रहता है। तो देखो मरुस्थल में जल का अभाव होता है और थोड़ी मात्रा में अधिक गहराई पर मिलता है। अब देखो मरुस्थल में आपको पता है जल तो वहाँ पर नहीं होता, ठीक है, बहुत ज़्यादा अभाव होता है और मिलता भी है तो बहुत ज़्यादा मतलब थोड़ी अधिक गहराई पर मिलता है। ठीक है, और इसी कारण से कैक्टस की जड़ें जो होती हैं वो बहुत लंबी होती हैं। ठीक है, जिनमें पत्तियां कांटों में परिवर्तित होती हैं। अब इनमें क्या होती हैं, जो पत्तियां होती हैं वो कांटों में परिवर्तित होती हैं। अब क्यों, देखो कुछ पत्तियां आकार में छोटी, मांसल एवं रोमल सतह वाली होती हैं। ठीक है, जिससे जल का वाष्पन बहुत धीमी गति से होता है। अब देखो जो नॉर्मल पेड़ पौधे होते हैं आपने देखा होगा वो किस तरह के होते हैं, उनके जो पत्ते होते हैं वो अलग ही तरह के होते हैं। ठीक है, थोड़ा खुरदुले टाइप के होते हैं, जिनसे क्या होता है पानी का वाष्पन हो जाता है। लेकिन कैक्टस आपको पता है बिल्कुल टाइट एकदम प्लेन उसकी सतह होती है, जिससे क्या होता है पानी का वाष्पन बहुत धीरे होता है। ठीक है, अब देखो तना हरा मोटा एवं मांसल होता है, जिससे वे अपना भोजन बना सके। तना आपने देखा ही होगा कैक्टस के काफ़ी लोगों के घर में भी उगाए रहते हैं। ठीक है, अब पत्तियों के कैक्ट, अब ऐसा नहीं है कि कैक्टस जो है वो रेगिस्तान में ही उगेगा। ठीक है, लोग और जगह पे भी आप उसे उगा सकते हो, काफ़ी जगह पे उग जाते हैं। पत्तियों के जो यहाँ पर कंटक रूप पौधे की सुरक्षा भी करते हैं। अब जो पत्तियों के जो कंटक है ना, ये कंटक यानी कि जो कांटे हैं वो पौधे की सुरक्षा भी करते हैं। इस प्रकार से कैक्टस मरुस्थल में जीवन यापन के लिए अनुकूलित है। ठीक है, इस तरह से अपना जीवन वहाँ पर व्यतीत कर पाता है कैक्टस। बाकी देखो प्रश्न तीन आपके पास, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, यानी कि फिल्म द ब्लैंक्स आपको दिए हैं। देखो इसमें क है, पौधे एवं जंतु में पाए जाने वाले विशिष्ट लक्षण जो उन्हें आवास विशेष में रहने योग्य बनाते हैं उसे डैश कहते हैं। अब क्या कहते हैं, तो देखो इसका उत्तर आप लिखोगे अनुकूलन। ठीक है, यानी कि उसके वो अनुकूल जिस आवास में रहते हैं वो आवास क्या है, वो आवास का एरिया क्या है, उनके अनुकूल है।
आगे देखो, स्थल पर पाए जाने वाले पौधे एवं जंतुओं के आवास को डैश कहते हैं। क्या कहते हैं? स्थलीय आवास कहते हैं, ठीक है, जो स्थल पे पाए जाते हैं। फिर देखो, वे आवास जिनमें जल में रहने वाले पौधे एवं जंतु रहते हैं तो उसे क्या कहते हैं? यहाँ पर नॉर्मल सी बात है, उसे कहेंगे जलीय आवास, ठीक है। अब देखिए, यानी कि वो जलीय जीव होते हैं, ठीक है, जल में रहते हैं जो। फिर देखो, अब मृदा, जल एवं वायु किसी आवास के डैश घटक होते हैं। कैसे होते हैं? अजैविक घटक होते हैं, ठीक है, जो मृदा होते हैं और वायु होती है ये अजैविक घटक है, ठीक है। अब देखो, हमारे परिवेश में होने वाले परिवर्तन जिनके प्रति हम अनुक्रि-, अनुक्रिया करते हैं उसे हम क्या कहते हैं? उद्दीपन कहते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पर प्रश्न चार है आपके पास, निम्नलिखित सूची में कौन सी निर्जीव वस्तुएं हैं, ठीक है। आप ये तो देखो, ये जहाँ तक मेरे को लगे कराने की यहाँ पर जरूरत नहीं है, ठीक है। आप बता सकते हो किस कौन सी निर्जीव है कौन सी जीवित है। देखो हल, छमक, यहाँ पर आप देखो सिलाई मशीन, रेडियो, नाव, और यहाँ पर है देखो जल कुंभी और केंचुआ। तो नॉर्मल सी बात है, आपको हल जो सिलाई मशीन होता है, रेडियो होती है, नाव होती है, ये क्या होते हैं? निर्जीव वस्तुएं, ठीक है। और अब देखो अगला प्रश्न आपके पास प्रश्न पाँच है, किसी ऐसी निर्जीव वस्तु का उदाहरण दीजिए जिसमें सजीवों के दो लक्षण परिलक्षित हों, ठीक है। अब देखो कोई ऐसी आपको निर्जीव वस्तु बतानी जिसमें सजीव के यानी कि जो जीवित व्यक्ति होते हैं, ठीक है, सजीव होते हैं, उनके दो वहाँ पर परिलक्षण हो। तो देखो साइकिल, चंद्रमा आदि इस प्रकार की निर्जीव वस्तुएं हैं, ठीक है। तो पहले में देखो अब जो जीवित वस्तुएं होते हैं वो क्या करते हैं, वो गति करते हैं, तो साइकिल यहाँ पर गति करती है। अब देखो चंद्रमा यहाँ पर क्या करता है, अपने आकार में घटता एवं बढ़ता रहता है। अब देखो यहाँ पर ये थोड़ी सी अजीब सी बात हो गई कि चंद्रमा घटता बढ़ता रहता है। नॉर्मल आप देखोगे तो चंद्रमा ना तो कभी घटता है ना कभी बढ़ता है, वो हमें सिर्फ दिखाई देता है इस तरह से, ठीक है। चंद्रमा घटता बढ़ता नहीं है, चंद्रमा उतना रहता है। अब आगे आगे जैसे आप क्लासेस में जाओगे आपको पता चलता रहेगा कि ऐसा क्यों होता है, ठीक है। कभी हमको हाफ मून दिखता है, कभी बिल्कुल गायब हो जाता है, बिल्कुल छोटा सा दिखता है, कभी हमें फुल मून दिखता है। तो इसके कारण आप आगे पढ़ोगे एट्थ नाइन्थ क्लास में, ठीक है। फिर देखो प्रश्न चाहे आपके पास निम्न में कौन सी निर्जीव वस्तुएं किसी समय सजीव का अंश थी। अब आपको बताना कि इनमें से कौन सी जो निर्जीव वस्तुएं हैं वो कभी सजीव का अंश हुआ करती थी, सजीव का पार्ट हुआ करती थी। देखो जैसे कि मक्खन, अब देखो मक्खन हो गया, चमड़ा हो गया, मृदा हो गया, ऊन, बिजली का बल्ब, खाद्य तेल, नमक, सेब, रबड़ आदि, ये सब चीज़ें। देखो तो निम्नलिखित निर्जीव वस्तुएं किसी समय पर सजीव का अंश थी, जैसे कि देखो मक्खन, मक्खन किससे बनता है, मक्खन बनता है आपका देखो घी से, इन सब चीज़ों से, ठीक है, दूध से, इन सब चीज़ों से मक्खन बनाया जाता है आपका। तो ये सब क्या होती है, एक टाइम पे सजीव का पार्ट थी, ठीक है। दूध क्या था, वो गाय भैंसों के अंदर जिसकी जिससे भी निकाला गया था उसके अंदर था। फिर देखो चमड़ा, चमड़ा तो आपको पता है नॉर्मल सीधी सी बात है, चमड़ा क्या होता है, जो जानवर होते हैं उनकी स्किन होती है, ठीक है, उससे चमड़ा बनाया जाता है। ऊन आपको पता है भेड़ के जो बाल होते हैं उनसे ऊन बनाया जाता है। खाने का तेल वो किससे निकालते हैं आपको पता है, सरसों हो गया जैसे पेड़ पौधों से निकाला जाता है। और सेब, सेब भी आपको पता है वो पहले पेड़ पे था तो वो क्या था, एक यहाँ पर सजीव वस्तु का था, ठीक है।
अब देखो प्रश्न सात है आपके पास, सजीवों के विशिष्ट लक्षण सूचीबद्ध कीजिए। अब जो सजीव होते हैं उनके किस तरह के लक्षण होते हैं, अलग-अलग लक्षण आपको बताने हैं। तो देखो सजीवों के विशिष्ट लक्षण निम्नलिखित है, जैसे कि पहला है आपके पास, सभी जीवधारियों का एक विशिष्ट परिवेश होता है, ठीक है, जिसमें वे अपने जीवन की सभी आवश्यक जैविक क्रियाएं सफलतापूर्वक कर लेते हैं और उसे क्या कहते हैं, इन जीवों का आवास कहते हैं, जो कि हम काफ़ी देर से भी पढ़ते हुए आ रहे हैं, ठीक है। आवास क्या होता है, जिस मतलब एक परिवेश के अंदर जो सब मतलब सजीव होते हैं वो रहते हैं, उसी के अंदर अपना खाना पीना रहन सहन सब कुछ करते हैं, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं, आवास कहते हैं। दूसरा पॉइंट, सजीव के शरीर की विशिष्ट संरचनाओं अथवा यहाँ पर आप देखो स्वभाव की उपस्थिति किसी पौधे अथवा जंतु को उसके परिवेश में रहने के योग्य बनाती है और इसे ही अनुकूलन कहते हैं, ठीक है। अब आपको पता है जो चीज़ जहाँ पर रहती है उसकी बॉडी, उसका स्ट्रक्चर, उसका हर चीज़ मतलब उसी तरह से ढाला हुआ होता है, ठीक है। कैक्टस को, कैक्टस को यहाँ पर रेगिस्तान में उगना होता है तो उसकी जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो सब कुछ उसी तरह से बना हुआ होता है, ठीक है, मतलब प्राकृतिक है, वो नेचुरल है। फिर देखो सभी जीवों को ऊर्जा एवं वृद्धि तथा टूट फूट की मरम्मत के लिए भोजन की आवश्यकता होती है, ठीक है। अब आपको चोट लगती होगी तो वहाँ पर आपको पता है जो एक ब्लैक ब्लैक कलर की आपने देखी होगी उसके ऊपर इसकी एक ब्लैक ब्लैक कलर की एक लेयर जैसी जम जाती है, ठीक है, जो कुछ टाइम बाद फिर हील होने लगती है। तो वो किसके कारण होता है, वो आपके होता है यहाँ पर प्लेटलेट्स के कारण, ठीक है। तो अब आप आगे पढ़ोगे वो क्यों होता है, ठीक है। तो उसको भी करने के लिए मतलब कुल मिला के हमें खाने की ज़रूरत होती है, ऊर्जा की ज़रूरत होती है। इसी तरह पेड़ पौधे होते हैं, आप किसी पेड़ पर अगर अभी भी अगर आप छिल देंगे, ठीक है, लेकिन हमें करना नहीं चाहिए ऐसा, लेकिन अगर आप थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट के लिए कर सकते हैं, अगर आप थोड़ा सा उस पर छिल देंगे तो कुछ टाइम बाद फिर से वहाँ पर वो ठीक हो जाएगा। फिर देखो सभी जीवों में वृद्धि परिलक्षित होती है, ठीक है। सभी जीव क्या करते हैं, सजीव होते हैं जो, वो क्या करते हैं, बढ़ते हैं, अपने आकार में घटते हैं या बढ़ते हैं। फिर देखो सभी जीवधारियों में श्वसन क्रिया होती है, जितने भी जीवधारी होते हैं उनमें सब में श्वसन क्रिया होती है, पेड़ पौधों में भी होती है, ठीक है। सभी जीवों में उद्दीपन के प्रति अनुक्रिया होती है, सभी जीवधारियों में उत्सर्जन क्रिया होती है, सभी जीवधारियों में प्रजनन क्रिया होती है, ठीक है। प्रजनन यानी कि अपनी जनरेशन को आगे बढ़ाते हैं जिससे वो, ठीक है। और सभी जीवधारी क्या करते हैं, गति करते हैं। अब देखो प्रश्न आठ है यहाँ पर, घास के मैदान क्षेत्रों में रहने वाले जंतुओं को अपना अस्तित्व बनाए रखने के लिए तीव्र गति क्यों आवश्यक है, ठीक है। तो अब देखो संकेत, घास स्थल आवासों में छिपने के लिए वृक्षों की संख्या बहुत कम होती है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर है, घास के मैदानी क्षेत्र में घास के अतिरिक्त बड़े-बड़े वृक्षों का अभाव पाया जाता है। इस अभाव में परिणाम स्वरूप यहाँ रहने वाले जो प्राणी होते हैं वो तीव्रगामी होते हैं, ठीक है, जिससे वे स्वयं को अपने शत्रुओं से तथा वातावरण की प्रतिकूलता से रक्षा कर सके। अब वहाँ पर पेड़ पौधे होंगे तो जो जानवर होंगे वो छिप सकेंगे अंदर उसके, ठीक है। तो क्लास सिक्स देखो यहाँ पर आपके इस चैप्टर के सारे क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट हो जाते हैं एंड आप क्लास सिक्स अदर सब्जेक्ट के क्वेश्चन आंसर वीडियोस भी modern masterji के चैनल पर देख सकते हैं। आप सिंपली चैप्टर का नेम लिखो, बाय modern masterji करके आप सर्च करो, आपको वीडियोस मिल जाएंगी। तो बाकी तब तक के लिए पढ़ाई करते रहें और modern masterji का नाम भी रोशन करें।